नमस्कार, कैसे हैं सभी लोग? ठीक हैं? प्यारे दर्शकों, हमारे प्यारे प्यारे सब्सक्राइबर, हमारी बहनें, हमारी माताएं, हमारे पिता तुल्य बुजुर्ग, वह हमसे जितने उम्र में बड़े हैं उनको मैं सादर प्रणाम करता हूं, छोटों को प्यार। साथ ही जो हमारे संत लोग देखे रहे हैं उनके श्री चरणों में मैं अपना मस्तक झुकाता हूं। शासन प्रशासन देश की सेवा में हमारे सैनिक जो देख रहे हैं उनको मैं सैल्यूट करता हूं। I S P C S जो हमारी वीडियो देखते हैं, हमसे कॉल पर बात भी करते हैं, उनको मैं हृदय से धन्यवाद देता हूं कि आप देश के लिए संपूर्ण रूप से समर्पित हैं, देश की सेवा कर रहे हैं। ईश्वर आपको, आपके परिवार को सदा सुखी रखे। आज हम एक ऐसा, एक ऐसी विद्या लेकर आए हैं जो लामाओं के बीच बहुत प्रचलित है। भूटान, म्यांमार और जो जापान के कुछ हिस्सों में ये विद्या बहरहाल हमारे भारत की ही है, लेकिन इसे लामा लोग बहुत अपने पुरातन काल में बहुत प्रयोग करते थे। वो इसलिए कि पहले लोग इंट्रोडक्शन का साधन बहुत कम था, तो लामा लोग जब घूमते घूमते अगर किसी के गांव में एंट्री कर गए तो बहुत से लोग सोचते थे कि ये कोई खतरनाक आदमी ना हो, हमला ना कर दें, तो इसलिए इसका प्रयोग करते थे। आज हम एक ऐसी चीज़ बताएंगे कि उसको बनाकर आप मुंह में रखकर सामने वाले से जो बोलोगे या आपकी जो इच्छा होगी वो ज़रूर पूरी होगी। लेकिन प्यारे दर्शकों, ऐसा भी नहीं कि इस चीज़ को मुंह में रखो, बोलो ला मेरी माया सोना दे तो सोना दे। ये एक प्रतिक्रिया है, एक साइंस है, एक ऊर्जाओं का गेम है। समझने की कोशिश करिएगा। चूंकि ये ना मैं बाबा हूँ, ना मैं बहुत बड़ा आडंबर रचता हूँ। हमारे यहाँ जो हम लोग प्रैक्टिकल करते हैं, शोध करते हैं, हमारे यहाँ रिसर्च करते हैं और जो सत्य पाते हैं वही आपको देते हैं। प्यारे दर्शकों, एक, एक पंसारी के यहाँ मिलने वाली बहुत ही छोटी सी वस्तु है, उसे बोलते कौड़ी। शंख प्रजाति की समुद्र में पाए जाने वाली कौड़ियों का कई प्रकार होता है, कई रंग होता है, कई नामों से जानी जाती है, जैसे कोमल कौड़ी, गौ कौड़ी, ब्रह्म कौड़ी, ठीक है, वर्ण होता है कौड़ियों का भी। तो आप पीले रंग की एक कौड़ी लेना, पीले रंग की, ध्यान से सुनना मेरी बात। इसे बच्चे बिल्कुल नहीं करेंगे और ना मेरा चैनल इसकी इजाज़त देता है कि बच्चे इसे करें। पीले रंग की कौड़ी लेना है, आप पहले से लेके रख लें। अब अमावस का इंतज़ार करिए। पीले कौड़ी में आपको क्या करना है, एक आता है मदार सफ़ेद फूल वाला, एक नीले फूल वाला। नीले फूल वाले का दूध तोड़ तोड़ के सफ़ेद कौड़ी के बीच वाले हिस्से में आपको भरना है। जब वो पूरा भर जाए तो एक मोम जलाना है और मोम जलाने के बाद उसके कैप को बंद कर देना, यानी उसको सील पैक करना है मोम जला, मोम से। अब इस कौड़ी को उसी अमावस के दिन ये करना है, घर में कर सकते हैं, ये पैकिंग वैकिंग का काम घर पे कर सकते हैं, लेकिन आपको बाहर रात को जाना है। इस कौड़ी को ले जा करके आप केले का कोई पेड़ देखिए, तने में उसमें चक्कू से छेद करिए। छेद करने के बाद उसमें आप ऐसे कौड़ी को डाल देना। कौड़ी यानी केले के तने में वो कौड़ी डाल देना और उसके ऊपर कोई कपड़ा लपेट देना कि वो पूर्णिमा तक का कोई निकालने ना पाए। अब अमावस से पूर्णिमा तक समय तो ज़रूर लगेगा, आप अपना काम करते रहिए। जब अगली पूर्णिमा आएगी तो पूर्णिमा में उसी रात को जाइएगा, प्रणाम करके केले पर कुछ मिठाइयाँ चढ़ाकर और उस कौड़ी को निकाल लाना। कौड़ी में से आपको भीनी भीनी बहुत अच्छी खुशबू आएगी। तो उस कौड़ी को लाने के बाद आप उसके ऊपर पीला रेशमी सुंदर सा एक आ, कपड़ा लपेट देना, सिल लेना, छोटी सी पैकेट जैसी बना के उसके अंदर रख के टाइट सिल लेना। अभी आपका अमोघ शस्त्र समझिए वाक सिद्धि के लिए तैयार है। अब जब प्रयोग करना हो तो प्रयोग से पहले आप प्रातःकाल उठकर ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यम भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्, माता गायत्री का महामंत्र, इसको आप एक हजार बार पढ़कर अपने जिह्वा को, अपने पंचतत्व को शुद्ध कर लें। उसके पश्चात आपको ज़िंदगी में पढ़ने की आवश्यकता नहीं इस प्रयोग के लिए। अब जब प्रयोग करना हो तो इस कौड़ी को आप थोड़ा सा कच्चा पान मुंह में दब चबाएं, उसका रस लगा लें। उसके बाद ये कौड़ी अपने दहने, ध्यान देना, पुरुष दहने स्त्री बाएं दबा लेगी। उसके बाद आपको सामने वाले से कोई भी डिमांड करना, कोई भी ये नहीं कि ला मुझे रुपए दे दो, पैसे दे दो, इतना ये कर दो, मैं तुम्हें लूट लूँ, घसूट लूँ, इस नीयत से करोगे तो कभी नहीं, बेईमानी की नीयत से करोगे तो कभी नहीं सिद्ध होगा। किसी से हेल्प आपको मांगना, वो बार बार टाल रहा, नहीं मदद कर रहा, हंड्रेड परसेंट मदद करेगा। इसको मुंह में रखने से किसी से किसी प्रकार की सहायता मांगी जाएगी, वो करेगा। अब आते हैं बात, इसे मुंह में रखकर आप अगर हनुमान चालीसा का एक सौ आठ पाठ कर लेते हैं सात दिन के अंदर, तो हनुमान चालीसा आपको सिद्ध हो जाएगी। इसे मुंह में रखकर कोई भी मंत्र अगर आप पढ़ते हैं तो हंड्रेड परसेंट वो मंत्र स्वतः ही सिद्ध हो जाएगा। इसे मुंह में रखकर अगर आप आ, किसी एग्ज़ाम में घर से निकल जाइए, उसके बाद उसको पैकेट में रख लीजिए, उसमें सफलता मिलने के हंड्रेड परसेंट चांसेस रहते हैं। इसे मुंह में रखकर आप भगवान की आंखों में देखकर मंदिर में जाकर किसी चीज़ के लिए प्रार्थना करेंगे और याचना करेंगे तो वह आपकी मनोकामना पूर्ण हो जाएगी। मेरे प्यारे दर्शकों, मुझे उम्मीद है ये वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। मैं देख लीजिए, मैं जो बताता हूँ, जो सिखाता हूँ, मैं दावा करता हूँ कि हमारी वीडियो की तारीख देखिएगा और इस प्रयोग को हमारे तमाम लाखों शिष्य जानते हैं कि कहीं किताब में या कभी इधर उधर का चाउमीन बना के नहीं प्रस्तुत करता हूँ।
हमारी वही चीज़ रहती है जो हम लोग स्वयं परीक्षा कर लेते हैं, जांच लेते हैं। चूंकि मैं जानता हूं मेरे प्यारे दर्शकों, आप सभी लोग हमारे परिवार का एक हिस्सा हैं। मैं नहीं चाहता हूं कि हमारा सब्सक्राइबर कोई हमारे बताए हुए टोटके के लिए अपना समय बर्बाद कर रहा है तो उसको सफलता ना मिले। सफलता मिलनी चाहिए, हमारे सब्सक्राइबर को लाभ होना चाहिए। हमको कमेंट करके गुरुजी वाह, आपके आशीर्वाद से मेरा काम हो गया तो मेरा सीना यूँ हो जाएगा। ध्यान रखिए, जो जायज़ ज़रूरत, जायज़ मतलब कि जो नियम के खिलाफ ना हो, प्रकृति के खिलाफ ना हो, उस कार्य में सभी टोने टोटके उपाय सफलतापूर्वक सफल होते हैं। क्योंकि टोटके अगर हैं तो उनका भी कोई इष्ट है, वो टोटका किसी ने बनाया है, उनको सब मालूम रहता है किस नीयत से कर रहे हो, क्या कर रहे हो। बाद में आप असफल होते हैं, कहते हैं गुरुजी ये काम मेरा नहीं हुआ, क्योंकि नीयत नहीं सही, सोच नहीं सही, विचार नहीं सही, तो कभी नहीं सफल होंगे मेरे प्यारे दोस्तों। हमेशा ईश्वर ने जो चीज़ बनाई मानव कल्याण के लिए, जन कल्याण के लिए, राष्ट्र कल्याण के लिए, उसका जहाँ दुरुपयोग करेंगे तो नुकसान तो कहीं ना कहीं होगा। बहुत बहुत धन्यवाद, आपने इतना कीमती समय दिया। जय श्री राम।